अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम simplify करते हैं एक question को। हमारे पास ये एक question है, x की पावर थ्री और इस पूरी टर्म की पावर है two divided by x power three and three power two. इसको हमने करना है simplify, तो चलो सॉल्व करते हैं। इक्वल टू सबसे पहले ये लिखा हुआ है x की पावर थ्री मल्टीप्लाई टू। अब ये जो x की दो पावरें इधर दी हुई हैं, ये दोनों पावरें आपस में मल्टीप्लाई हो रही हैं, मतलब ये लिखा हुआ है थ्री क्रॉस टू, ये बनता होता है सिक्स। तो ये x की पावर बन जाएगी सिक्स डिवाइडेड बाई x। तो इसी तरह अब ये ऊपर लिखा हुआ है पहले थ्री की पावर टू, थ्री की पावर टू का मतलब होता है थ्री क्रॉस थ्री, थ्री की पावर टू भी लिख सकते हैं, थ्री क्रॉस थ्री नाइन होता है। तो इस इस टर्म की जगह हम लिखेंगे नाइन, मतलब x की पावर नाइन बन जाएगा। ठीक है, इसके बाद जैसे हमारे पास होता है एट डिवाइडेड बाई फोर, तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं कि एट डिवाइडेड बाई फोर, इसको इस दोनों तरीकों से हम लिख सकते हैं। तो इसी तरह अब ये है x की power six divided by x की पावर नाइन, तो इन दोनों टर्म को हम इस चक्कर में लिखते हैं, ये बन जाएगा x की पावर सिक्स डिवाइडेड बाई x की पावर नाइन, ये हो गया। अब आपको पता है जब दो टर्म आपस में मल्टीप्लाई सॉरी डिवाइड हो रही हो तो उनकी पावरें माइनस हो जाती हैं, तो ये बन जाएगा x की पावर सिक्स है, नीचे वाली पावर ऊपर जाएगी तो ऊपर जाकर इसमें से माइनस हो जाएगी, ये क्या बन जाएगा x की पावर सिक्स माइनस नाइन करेंगे तो x की पावर माइनस थ्री, ये आ गया। तो यहाँ तक हमारा आंसर आ गया। अगर आप इसको एक स्टेप और simplify कर लें तो वो हमारे लिए और बेस्ट हो जाएगा। ये है x की पावर माइनस थ्री, जब हम इसको डिवीजन की शक्ल में लिखेंगे तो इसकी power one over x three नीचे आएगी तो इसकी पावर पॉजिटिव हो जाएगी हो जाएगी। अगर इसको दोबारा ऊपर लेकर जाएंगे तो जी ऊपर वाली टर्म आ जाएगी, इसलिए हमने इसको इधर इस तरह लिख लिया। तो ये हमारा इस question का आंसर आ गया। तो मज़ीद videos के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Okay friends, thank you for watching and अल्लाह हाफिज़।